Hello everyone, welcome back to the channel. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, बहुत ही खुश होंगे। तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ ना मल्टीपर्पज़ मल्टीपर्पज़ कह लीजिए या एक ही Batter से आप कई तरी, कई सारी रेसिपीज़ बना सकते हैं। तो फ़िलहाल आपको देख के समझ में आ ही गया होगा, आज मैं idli dosa के Batter की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है दो कटोरी, इसी कटोरी से मेज़रमेंट करके ना मैंने नॉर्मल राइस लिया, जो नए वाले मोटे चावल आते हैं ना वो लिया है दो कटोरी, और एक कटोरी मैंने लिया है ना सेला चावल, कई जगह भुजिया राइस भी कहते हैं ना, पक्का चावल भी कहते हैं, वो लिया है। और मैंने तीन कटोरी चावल के हिसाब से एक कटोरी दाल ली, हल्के फुल्के कम है चल जाएगी, और एक चम्मच मेथी दाना। और इस तरह से ना पके हुए चावल को अलग बाउल में और बाकी चीज़ों को एक बाउल में मैंने ले लिया। और अब अच्छी तरह से इसे तीन चार पानी मल मल कर धो लेंगे, जिससे इसे पाउडर वगैरह लगा होता है ना तो वो सब निकल जाए। और जब भी हमें idli Batter वगैरह बनाना होता है ना तो हमें एक दिन पहले तैयारी करनी होती है। फ़िलहाल ये रात का समय, मैं रात का पूरा काम हो चुका है मेरा, यानी नाइट का डिनर वगैरह करने के बाद किचन क्लीन कर चुकी हूँ, सोने की तैयारी करने जा रही हूँ, काफ़ी थक चुकी थी, लेकिन फिर बच्चों की फरमाइश पे मैंने idli डोसे की की है तैयारी। तो यहाँ पर मैंने चावलों को अच्छी तरह से धो लिया है और बस अब इसे पानी डालकर मैं ओवरनाइट ना सोक करने के लिए रख दूँगी यहीं किचन प्लेटफॉर्म पे। और नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मैं यहाँ आपसे मिल रही हूँ। तो ये देखिए चावल अच्छी तरह से फूल चुके थे, मैंने पानी जो था ना वो निकाल दिया है। और यहाँ अब इस को थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक स्मूथ Batter हम बना लेंगे, यानी idli का Batter जिस तरह हम बनाते हैं ना, एक हल्का दरदरापन सा चावल का, बस एकदम बोलते हैं ना एकदम मिनिमम पॉइंट पे रहना चाहिए, बस वैसा ही Batter हमें बनाना है। क्योंकि idli में ना जो हल्का सा दरदरापन सा आता है ना वो खाने में अच्छा लगता है और वही idli अच्छी बनती भी है। फ़िलहाल मैंने ये पीस लिया है। और ये आप सोच रहे होंगे, अक्सर रेसिपीज़ में आपने देखा होगा सिर्फ idli राइस का या नए चावल का इस्तेमाल किया जाता है, जो मोटे वाले चावल आते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ पके चावल का, यानी भुजिया राइस, सेला चावल जो भी कह लीजिए। और मैं बताना चाहूँगी कि इस चावल से ना idli बहुत अच्छी बनती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। क्योंकि जब मैं छोटी थी हमारे नेबर्स थे मैंगलोर साइड से रहने वाली, तो वो अक्सर idli बनाती थी और इतना अच्छी idli बनाती थी ना, मतलब खुशबू <laughs> तब उस टाइम पे उनके घर से खुशबू आती थी हमारे घर में। और वो पत्थर का बड़ा सा सिलबट्टा होता था, उस पर रख के वो चावलों को पीसती थी, मतलब बहुत ही अमेजिंग टेस्ट होता था। फ़िलहाल आज के समय में तो पॉसिबल नहीं है वो। फ़िलहाल मिक्सर जार में थोड़ा पानी डालकर सभी Batter को तीन बैचेस में पीस लिया और सभी को मिलाकर अच्छी तरह से ओवरनाइट के लिए मैंने सॉरी इसे अब मैंने आठ से दस घंटों के लिए रख दिया है, क्योंकि मौसम अभी ना ज़्यादा गर्मी वाला भी नहीं है और अभी ना सुबह शाम वही ठंड का आभास हो रहा है।
और गर्मी में तो वैसे चार से पाँच घंटे बहुत होते हैं, इतनी गर्मी पड़ती है ना हमारे दिल्ली में कि अच्छे अच्छों का तो पापड़ बन जाता है। तो फ़िलहाल Batter तो यहाँ पर फर्मेंट हो चुका है बहुत ही अच्छी तरह से, मैं आपको दिखा रही हूँ नज़दीक से। एक्चुअली लाइट की थोड़ी सी ना बल्ब जो लगा रखा है मैंने किचन में, वो गैस के चूल्हे के ऊपर है तो उसकी चमक थोड़ी आ रही है, फिर भी मैं पूरी कोशिश करी आपको दिखा सकूँ। ये देखो Batter कितनी अच्छी तरह से फर्मेंट हो गया, देखो। और ये देखो एकदम टेक्सचर देखो इसका, ये देखो मैं दिखा रही हूँ आपको, बहुत अच्छी तरह से Batter ये फर्मेंट हो चुका है। तो फ़िलहाल अब मैं इसको रखूँगी साइड में। हाँ, मैंने ना आलू भी उबाल कर ले लिए थे, तो एक ही Batter से मैं अक्सर मेरे घर में तो मतलब ये idli dosa, मतलब dosa भी सिंपल नहीं, मसाला dosa, सांभर चटनी, और आज तो दोनों चटनी की तैयारी की, यानी रेड वाली भी वाइट वाली भी। और किस तरह से अगर आपके पास नारियल अवेलेबल नहीं है फ्रेश coconut, फिर भी आप idli के साथ चटनी का आनंद ले सकते हैं। तो पूरी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो एंड बीच में स्किप मत करना, एंड तक देखना, क्योंकि सभी आ, मैं यहाँ पर आ, सभी रेसिपीज़ के साथ आपको बेस्ट सोल्यूशन भी प्रोवाइड कर रही हूँ, यानी यहाँ पर एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो फ़िलहाल कभी-कभी होता है ना, हम बनाते हैं और कई चीज़ें मिलती नहीं हैं, अवेलेबल नहीं होती हैं, लेकिन उन सिचुएशन में भी हम किस तरह से अपनी रेसिपी को एक बेटर से बेटर तरीके से बना सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं और एक बहुत ही अच्छा टेस्ट ला सकते हैं। फ़िलहाल मैंने पुराने वीडियोस में भी आपके साथ शेयर किया है, मैं idli डोसे के Batter में नमक डालती तो मैंने यहाँ नमक डाल दिया है, क्योंकि ना बिना नमक के ना फिर मीठा मीठा सा मुझे टेस्ट आता है, तो मैंने नमक यहाँ थोड़ा सा ऐड किया है। और मेरे पास तो भाई इस तरह का idli स्टैंड है, मेरे पास कुकर नहीं है तो पतीला रख दिया, पानी डालकर गर्म करने के लिए रख दिया है। और इस तरह से ना idli के सांचों में मैंने तेल ग्रीस कर दिया था और ये छोटी कड़छी से मैं एक एक कड़छी इसमें Batter भरते जा रही हूँ। अब बस Batter भरने के बाद इस तरह से उसके स्टैंड में मैं लगा दूँगी और पानी लगभग गर्म ही हो चुका है, बस स्टैंड रख कर अब इसे मैं ना आठ से दस मिनट के लिए स्टीम करने के लिए रख दूँगी। हाँ, मैंने ना जो idli के साथ Kora chutney है वो बना ली है और अपने पुरानी इस वीडियोज़ में रेसिपी शेयर भी की हैं। तो अगर आपको Kora chutney की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मेरी पुराने वीडियोज़ को ज़रूर देखिए। और अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं न्यू वीडियो यानी आपके लिए Kora chutney की नई रेसिपीज आपके लिए लेकर आऊँगी। फ़िलहाल यहाँ पर मैंने coconut chutney बनाने की तैयारी की है, तो मेरे पास पड़े थे सूखे नारियल, तो सूखे नारियल लिया और रोस्टेड मूंगफली ले ली, थोड़ा सा छोटा सा अदरक का टुकड़ा डाला, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, चार से पाँच हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया के डंठल के साथ ही डाल दिए थे और बस नमक डालकर थोड़ा सा पानी डालकर एक दरदरा सा चटनी बनाया है मैंने, एकदम फाइन पेस्ट नहीं, नहीं बनाया कि वाइट चटनी में ना थोड़ा दरदरापन जो होता है ना खाने में बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पर बस चटनी बन गई थी, दोनों चटनी मेरी तैयार हो चुकी है। फ़िलहाल मैं यहाँ dosa मसाला तैयार मतलब आलू का मसाला तैयार कर रही हूँ डोसे के लिए। तो यहाँ पर प्याज ले लिए थे और इसे रफली ही चॉप कर लिया, टमाटर को मैं रफली चॉप कर रही हूँ। चलिए अब कढ़ाई ऑन करते हैं, यानी गैस ऑन करते हैं, कढ़ाई रख देते हैं। यहाँ आलू में ठंडे हो चुके हैं तो आलू छील ले रही हूँ।
बस तेल गरम किया, उसमें डाल दिया है राई। हाँ, आलू का मसाला भी लोग कई तरह से तैयार करते हैं, लेकिन मुंबई में हमारे यहाँ ना जिस तरह से स्ट्रीट स्टाइल पे मैंने खाया हुआ ना, मैं पूरा वही टेस्ट अपने रेसिपीज़ में लेकर आती हूँ। मुझे वही पसंद आता है, बहुत ही अच्छा। तो फ़िलहाल यहाँ करी पत्ता भी डाल दिया था। करी पत्ता जैसे ही हल्का हल्का लाल हुआ ना, तो मैंने यहाँ पर प्याज ऐड कर दिए हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर प्याज को हल्का गुलाबी कर लिया। धनिया लेकर आई थी मैं, धनिया निकाल लिया है। और फ़िलहाल मैं धनिया इसी तरह से स्टोर कर लेती हूँ, मैं पन्नी में ही ना रख देती हूँ आराम से ना, मेरा हफ्ता भर तो धनिया चल जाता है। आ, बस आ, यहाँ पर जैसे ही टमाटर प्याज लाल हुए थे ना, मैंने टमाटर ऐड किया, प्याज ट्रांसकुलेंट हुआ था, टमाटर ऐड कर दिए। साथ में मैंने डाला है हल्दी, नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, हाँ, और यहाँ पर डाल रही हूँ भुना जीरा पाउडर और कुछ भी नहीं, बस इतने ही मसाले बहुत हैं। हरा धनिया काट लिया था धोकर यहाँ पर, और टमाटर जैसे ही हल्के हल्के सॉफ्ट हुए ना, आलू मैश करके यानी हाथ से इस तरह से तोड़कर डाल दिया है। और बस अब आलू को ना इस तरह से मिला लेंगे और कड़छी से ही ना आलू को मसलते जाएंगे हम। ये लो इस तरह से, बस इसी तरह से मसलते जाओ लो टू मीडियम फ्लेम पर। आलू की भुनाई भी हो जाएगी, आलू मैश भी हो जाएंगे और इसका जो टेस्ट आता है ना dosa मसाला का, बहुत ही अच्छा। साथ में हरा धनिया मैंने ऐड कर दिया और ये मेरा आलू का मसाला हो गया है तैयार। हाँ, सिर्फ आपको यहाँ पर एक ही चीज़ ध्यान देनी है, प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा होगी और टमाटर की कम। तो प्याज मैंने तीन लिए थे मीडियम साइज़ के और टमाटर मैंने दो छोटे, मतलब मीडियम से भी थोड़े छोटे ही साइज़ के थे, तो वो ऐड किया। टमाटर का टेस्ट कम इसमें हो तो अच्छा लगता है, फ़िलहाल मुझे तो ऐसे ऐसे ही पसंद है। और idli बन चुकी थी, मैंने ठंडी कर ली और ये देखो आराम से निकल गई। और ये देखो कितनी सॉफ्ट है और मैं आपको दिखाऊंगी नज़दीक से भी, एकदम जालीदार बनी है idli ये। और इस तरह से ना बहुत आसानी से idli निकल जाती है। ये देखो जाली जाली से आपको दिख रहा होगा ये, और बहुत ही सॉफ्ट बनी है। और पता है जिस तरह से वहाँ पर पहले हमारे नेबर्स बनाकर, पहले तो होता था ना नेबर्स बनाते थे एक दूसरे को, अभी भी खिलाते हैं। और वो आंटी ना जब भी बनाती थी तो हमें बुला कर खिलाती थी और हम नहीं जाते थे ना फिर घर में ला कर देती थी, बहुत ही अच्छा लगता था फ़िलहाल वो माहौल। और बस वही टेस्ट मुझे बहुत पसंद था, तो आज अपनी idli में पूरा वही टेस्ट लाने की कोशिश की है। क्योंकि साउथ इंडियन स्टाइल में जो idli हम खाते हैं ना, मतलब उसका टेस्ट हम अक्सर सोचते हैं कि हम अपने घर में भी ले आएँ, नहीं आता है। लेकिन मैंने पूरी कोशिश की है, जो चावल मैंने ऐड किया ना पके चावल, तो पूरा टेस्ट वही लाने की कोशिश की है। फ़िलहाल अब एक साँचा मैंने निकाल लिया है, दूसरा idli का मैंने साँचा फिर से तेल ग्रीस किया और idli Batter भरकर अब लगा दे रही, क्योंकि idli बनी रहेगी ना, फिर बस मुझे यहाँ पर dosa मसाला ही बनाना, मसाला तैयार हो चुका है। चटनी यहाँ पर पीस ली थी, इसे मैं दूसरे बाउल में निकाल ले रही हूँ। और सांभर भी बना ली है मैंने।
तो सांभर मैंने कुकर में ही बनाया है, जैसे कि हर वीडियो में अपने पुराने वीडियो में मैंने शेयर किया है ना कि कैसे मैं अपने सांभर को मतलब एक बार में ही बना लेती हूँ। बहुत सांभर की अलग अलग रेसिपीज़ मैंने शेयर की है आप लोग के साथ। फ़िलहाल वीडियो लंबी हो रही थी तो मैंने सांभर की और Kora chutney की रेसिपी शेयर नहीं की है इस वीडियो में। और यहाँ idli बनकर तैयार हो चुका था, मैंने idli हटाया। अब मैं लगाऊँगी तड़का, यानी एक ही तड़के में मैं तीनों चीज़ों में तड़का डाल दूँगी, यानी सांभर में भी और दोनों चटनियों में भी। तो तेल गरम कर लिया उसी हिसाब से मैंने और राई डाल दी थी। और राई जैसे चटकी ना मैंने खूब सारा करी पत्ता डाल दिया है, क्योंकि राई और करी पत्ते के बिना तो टेस्ट अधूरा लगता है ना। फिर थोड़ा सा तड़का मैंने डाल दिया Kora chutney में, यानी रेड चटनी में, जो idli sambhar के साथ, idli dosa के साथ हम खाते हैं। थोड़ा सा डाला है नारियल की चटनी में और थोड़ा सा बाकी बचा हुआ जो तड़का था मैं उसे डाल दूँगी सांभर में। तो सांभर में मैं इमली बिल्कुल यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे ना सांभर में इमली का टेस्ट ज़्यादा पसंद नहीं है। तो और थोड़ा सा मैं यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल करती हूँ, सांभर की जो मिठास होती है ना मुझे बहुत पसंद है। फ़िलहाल मैं सांभर ऐसे ही बनाती हूँ और मुझे मेरी फैमिली को काफ़ी पसंद है। तड़के का काम हो चुका है, मसाला बन चुका है, idli भी रेडी है, बस अब बनाने चलते हैं dosa. तो Batter थोड़ा सा मैंने ले लिया है दूसरे बर्तन में। अब इसमें थोड़ा सा हम Batter को पतला करने के लिए करीब मैंने यहाँ पर आधे गिलास से थोड़ा सा कम पानी डाला है। अब पानी मिलाने के बाद मैंने अच्छी तरह से मिला लिया है Batter को और उसके बाद तवा गरम किया है, यानी dosa तवा आप नॉर्मल लोहे के तवे पे भी बना सकते हो। और फ़िलहाल मैं इस तवे पे कभी कभी रोटी भी बनाती हूँ, आपने देखा ही होगा, और dosa भी बन जा, बना लेती हूँ। हल्का सा तेल ग्रीस किया, वैसे नॉन स्टिक की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन पानी का छींटा भी मैंने दे दिया और कपड़े से पोंछने के बाद यहाँ पर ना छोटी करछी है, तो इस करछी से दो करछी मैंने Batter डाल दिया है। और Batter को हम अच्छी तरह से इस तरह से फैला देंगे, ये देखो बस। और गैस का फ्लेम ना लो मीडियम टू हाई रखना है। जैसे ही Batter थोड़ा थोड़ा ऊपर से कलर चेंज होगा ना, तेल दो चार बूंद डालना है। मसाला मैंने फैलाया और ये देखो बस dosa कितना आपको दिख रहा होगा, कितना अच्छा कलर भी आया है और काफ़ी क्रिस्पी भी बना हुआ है। और फोल्ड करके dosa मैंने बना लिया। फ़िलहाल एक dosa बन चुका था, दूसरे की तैयारी की मैंने, और मैं इसी तरह से आपको और भी डोसे बनाकर दिखा रही हूँ। और ये देखो तेल ना बार बार लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और पानी का छींटा भी नहीं, एक बार आप कर देते हो ना तो बस उसी के साथ ना आप चार पांच डोसे आराम से बना लेते हो। ये देखो मैं पलट के भी दिखा रही हूँ, ये देखो कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही क्रिस्पी बना था ये dosa. फ़िलहाल मैं यहाँ पर चार से पाँच डोसे बना लूँगी। फिर वही है ना, जब खाने बैठेंगे और किसी की प्लेट खाली हो जाएगी ना, फिर दिक्कत आ जाती है फ़िलहाल। इसीलिए मैं इकट्ठे ही idli और dosa बनाकर रेडी कर ले रही हूँ, क्योंकि तीनों को यानी श्रुति को, नैतिक को और गुप्ता जी को इकट्ठे ही मैं सर्व करूँगी। ये देखो कितना क्रिस्पी करारा dosa बनकर तैयार हो गया है। फ़िलहाल मैं कुछ प्लेन dosa भी बनाऊँगी, क्योंकि नैतिक को प्लेन dosa भी काफ़ी पसंद है।
तो मेरे साथ तो अक्सर ही होता है, जब भी मैं ये चीज़ें बनाती हूँ ना तो मतलब idli के साथ मुझे dosa भी बनाना होता है कभी कभी उत्तपम भी बनाती हूँ और चटनी भी मुझे बनानी पड़ती है और सांभर भी मतलब हर एक चीज़ को मुझे रेडी करना पड़ता है। ये देखो, मैं आपको दिखाते जा रही हूँ कि देखो कितना क्रिस्पी और कलर देखो कितना अच्छा आ रहा है डोसे का, बिल्कुल मार्केट वाला और एकदम क्रिस्पी करारा dosa बना हुआ है ये। मैं आपको थोड़ा नज़दीक से भी दिखा देती हूँ, ये देखो मैंने Batter डाला और ये देखो जब नीचे से लाल हो गया ना, हल्का सा मैंने यहाँ पर तेल की दो चार बूंदें डाली और ये मैं पलट के आपको दिखा रही हूँ, ये देखो। बस इसीलिए देखो मैंने ये प्लेन dosa बनाया है और कितना आपको दिख रहा होगा कितना पतला बना है ये और देखने में ही आपको लग रहा हो कितना क्रिस्पी है ये। ये देखो बहुत ही अच्छा क्रिस्पी करारा dosa बनकर तैयार हो गया था। तो अगर आप इस रेसिपी से dosa बनाएंगे, idli बनाएंगे तो आपको आपकी फैमिली को I hope ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। हाँ, कमेंट्स करके बताना बिल्कुल मत भूलना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो वीडियो I hope आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। चैनल पर पहली बार आए हो बेल आइकन प्रेस कर देना। फिलहाल यहाँ पर मैंने कर दी प्लेटिंग, तो मैंने idli सांभर चटनी दोनों रखी और साथ में dosa के लिए जगह नहीं थी तो दूसरी प्लेट में सर्व किया है मैंने। और ये हमारा आज का मेन्यू हो गया है तैयार idli dosa सांभर चटनी के साथ। इंजॉय करते हैं ये।